हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ चना मसाला रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये चना मसाला बहुत ही जूसी और स्पाइसी बनकर तैयार होता है। आप लोग एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाना, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने कुकर ले ली हूँ, इसमें मैं डाल रही हूँ चने। चनों को यहाँ पे मैंने रात भर भिगा दिया था। ये पाव किलो चने हैं। इसके बाद मैंने अच्छे से धो लिया है चनों को। चने हमने डाल दिए हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच भरकर डाल देंगे नमक और दो ग्लास हम इसमें डाल देंगे पानी। तो दो ग्लास पानी काफ़ी हो जाएंगे, चने अच्छी तरीके से गल जाएंगे। अब कुकर का ढक्कन लगा देते हैं और चनों को हम मीडियम फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक चने बिल्कुल अच्छी तरीके से गल नहीं जाते, तब तक चनों को पका लेंगे। तो यहाँ पे जब तक हमने चनों को उबालने के लिए रखा है तब तक बाकी चीज़ें हम रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने मसाला ले लिया है, आधा चम्मच मैंने यहाँ पे छोटे चम्मच से लिया है अक्खी धनिया, आधा चम्मच ज़ीरा, पंद्रह से बीस ये काली मिर्च है, आधा चम्मच सौंफ और यहाँ पे मैंने छः सूखी लाल मिर्च ली है। आप तीखा आप अपने हिसाब से लीजिए। ये जो मैंने लाल मिर्च ली है ये ज़्यादा तीखी नहीं है। तो अब सभी मसालों को हम तवे पर डाल लेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम यहाँ पे मसालों को अच्छे से भुनेंगे। तो हमें मसालों को तब तक भूनना है जब तक हल्का हल्का सा ब्राउन नहीं हो जाता, तब तक हम यहाँ पे मसालों को अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद मसालों को हम निकाल लेते हैं। अब उसी तवे पर मैं डाल रही हूँ यहाँ पे दो चम्मच बेसन, चने का आटा। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच चने का आटा ली हूँ और चने के आटे को डालने के बाद तवे पर मीडियम फ्लेम पर हम इसे भी अच्छे से भून लेंगे। तो बस एक से दो मिनट के लिए आप इसे भून लीजिए मीडियम फ्लेम पर और इसे भी निकाल लेंगे। तो ये हमने यहाँ पे देखिए बेसन को हल्का सा भून लिया है, बेसन रेडी हो चुका है और ये जो हमारे मसाले हैं ये ठंडे हो चुके हैं। तो अब इसे हम पीस लेते हैं। तो ये देखिए मैंने मसालों को पीस लिया, आप देख सकते हैं दरदरा सा मैंने यहाँ पे मसालों को पीसा है। ये हमारा चने मसाले का जो मसाला है रेडी हो चुका है। अब एक कटोरी में हम भिगो लेते हैं इमली को। तो ये एक बड़े चम्मच यहाँ पे मैंने इमली ली है। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर इसे भिगा कर रख देंगे साइड में ताकि ये सॉफ्ट हो जाए।
तो सभी चीज़ें हमने रेडी कर ली है, बेसन को भी हमने यहाँ पे भून लिया है, मसाला भी रेडी है हमारा, इमली को भी हमने यहाँ पे भिगा दिया है। तो चलिए अब चेक कर लेते हैं चने को कि चना अच्छे से गल गया या नहीं। तो चने को मैंने मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छे से पका लिया है और ये देखिए चना जो है हमारे यहाँ पे अच्छी तरीके से गल चुका है। तो अब इसके पानी को हम फेंक देंगे, दोबारा से चने को अच्छे से धो लेंगे। अब देखिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले ली है, इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच तेल। तेल जैसे ही अच्छा गर्म हो जाता है तो इसमें हम डाल देंगे प्याज। तो ये एक बड़े साइज़ की प्याज है, प्याज को मैंने रफली कट की हूँ। प्याज डाल लेते हैं। प्याज डालने के बाद अब यहाँ पे हम प्याज को चलाते हुए लाइट ब्राउन कर लेंगे। तो देखिए प्याज जो है वो लाइट ब्राउन हो चुकी है हमारी। अब हम इसमें डाल लेते हैं आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और अदरक लहसुन के पेस्ट को हम यहाँ थोड़ा सा भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। अदरक लहसुन के पेस्ट को अच्छे से मैंने यहाँ भून लिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं आलू। तो यहाँ पे मैंने दो आलू को छोटे छोटे टुकड़ों में कट की हूँ, इससे आलू जल्दी गल जाएँगे। इसके बाद साथ में ही यहाँ मैं डाल रही हूँ हरी मिर्च। तो ये दो हरी मिर्च है जिसको मैंने बहुत बारीक बारीक कट किया है। आधा चम्मच डाल देंगे हल्दी। तो आप यहाँ पे हरी मिर्च अपने हिसाब से डालिए क्योंकि हमने सूखी लाल मिर्च भी ऐड की है। हल्दी को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और अब इसे हम ढक कर रख देंगे ताकि आलू थोड़ा सॉफ्ट हो जाए, हमें ज़्यादा फिर आगे इसे पकाने की ज़रूरत ना पड़े। तो देखिए तीन से चार मिनट के लिए इसे मैंने मीडियम फ्लेम पर पका लिया है। अब यहाँ पे हमें आलू को ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आलू यहाँ पे काफ़ी सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम चने को डाल लेंगे तो आप चना एक बार ज़रूर चेक कर लीजिए, चना आपका अच्छी तरीके से गला हुआ हो तभी आप डालना, अगर अच्छे से नहीं गला तो पहले आप इसे अच्छे से गला लीजिए। चने को डालने के बाद चने को भी एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे तेल में। अब इसमें हम डाल देंगे बेसन। तो जो बेसन को हमने भून के रखा था, बेसन डाल दिया हमने। अब जो मसाला हमने पीसा था वो भी हम डाल देंगे इसमें। अपने टेस्ट के हिसाब से डाल देंगे नमक। नमक डालने के बाद अब मसालों को और बेसन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि चने के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए और मसालों को हम बस यहाँ एक से दो मिनट के लिए पकाएँगे। अब इसमें हम डाल देते हैं पानी। तो यहाँ पे मैं एक ग्लास पानी डाल रही हूँ क्योंकि हम यहाँ पे मसालेदार चने बना रहे हैं और आलू को भी हमें गलाना है। तो एक ग्लास में यहाँ पानी डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से डालिए। पानी डालने के बाद एक बार सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब इसे हम ढक कर रख देते हैं पकने के लिए मीडियम फ्लेम पर, ताकि आलू अच्छे से गल जाए। तो देखिए मैंने चार से पाँच मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर पकाया है। चलिए चेक कर लेते हैं आलू गल गया या नहीं। तो आलू देखिए गल चुका है हमारा यहाँ पे। अब इसमें हम डाल देंगे इमली का पानी। तो जो इमली हमने भिगा के रखी थी उसके जूस को हमने निकाल लिया है, इसे हम डाल देंगे। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच chaat masala. Chaat masala डालने के बाद अब इसमें मैं डाल रही हूँ हरी धनिया। धनिया डालने के बाद अब सभी चीज़ों को एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करके बस एक से दो मिनट के लिए हम इसे और पका लेंगे। तो ये देखिए हमारा चना मसाला रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना जूसी बना है। तो आप लोग एक बार इस तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगी। आप जब भी बनाएंगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको रेसिपी कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।